नमस्कार दोस्तों ब्रह्म वैवर्त पुराण में देवशैनी एकादशी के विशेश महत्व का वर्णन किया गया है इस व्रत से प्राणी की समस्त मनुकामने पुर्ण होती है यह एकादशी आसाड मास के शुकल पक्ष की एकादशी को मनाई जाती है इस एकादशी से चातुर मास का आरंभ माना जाता है इस अबदी में कोई भी शुबकार्य जैसे विवाह आदी नहीं किया जाता माननेता है कि इस दिन से भगवान श्री हरी विश्नु छीर सागर में शेन करते हैं और फिर चार माह बाद उन्हें उठाया जाता है जिस दिन को देव उत्थानी इकादशी काहा जाता है इस पीच के अंतराल को ही शातुर मास काहा गया है देवशेनी एकादशी को देवशेनी एकादशी, महादशी, थौली एकादशी, हरी देवशेनी, पदमनाब, शेनी तथा प्रबोधनी एकादशी के नाम से भी जाना जाता है धर्मराज युदिष्ठिर ने कहा ये केशव आसार शुक्ल एकादशी का क्या नाम है इस वरत्के करने की विधी क्या है और किस देवता का पूजन किया जाता है श्री क्रिष्ण कहने लगे कि हे युदिष्ठिर जिस कता को ब्रह्मा जी ने नारज जी से कहा था वही मैं तुमसे कहता हूँ एक बार देव रिशी नारज जी ने ब्रह्मा जी से इस एकादशी के विशय में जानने के उत्सुकता प्रकट की तब ब्रह्मा जी ने उन्हें बताया सत्युग में मंधाता नामक एक चक्रवर्ती समराट राज्य करते थे उनके राज्य में प्रजा बहुत सुखी थी किन्तु भविश्य में क्या हो जाए यह कोई नहीं जानता अता वे भी इस बात से अन्भिग्य थे कि उनके राज्य में शिक्र ही भैंकर अकाल पढ़ने वाला है उनके राज्य में पूरे तीन वर्ष तक वर्षना होने के कारण भैंकर अकाल पढ़ा इस अकाल से चारो और त्रही त्रही मज गई धर्म पक्ष के यंक्य, हवन, पिंडदान, कतावरत आदी में कमी हो गई जब मुसीबत पड़ी हो तो धार्मिक कार्यों में प्राणी की रूची कहा रह जाती है प्रजा ने राजा के पास जाकर अपनी वेदना की दुहाई दी राजा तो इस इस्थिदी को लेकर पहले सही दुखी थे वे सोचने लगे कि आखिर मैंने ऐसा कौन सा पाप कर्म किया है जिसका दंड मुझे इस रूप में मिल रहा है फिर इस कष्ट से मुक्ती पाने का कोई साधन करने के उद्देश से राजा सेना को लेकर जंगन की ओर चल दिये वहाँ विचरन करते करते एक दिन वे ब्रह्मा जी के पुत्र अंगीरा रिशी के आश्रम में पहुँचे और उन्हें साश्टांग प्रणाम किया रिशीवर ने आशीर वचन उप्रांत कुशल छेम पूछा फिर जंगल में विचरने वह अपने आश्रम में आने का प्रायोजन जानना चाहा तब राजा ने हाँ जोड़ कर कहा महात्मन सभी प्रकार से धर्म का पालन करता हुआ भी मैं अपने राज्य में दुर्भिक्ष का द्रिश्य देख रहा हूँ आखिर किस कारण से ऐसा हो रहा है कृप्या इसका समाधान करें यह सुनकर महिर्शी अंगीरा ने कहा हे राजन सब यूगों से उत्तम यह सत्यूग है इसमें छोटे से पाप का भी बड़ा भ्यंकर दंड मिलता है इसमें धर्म अपने चारों चरणों में व्याप्त रहता है ब्राह्मन के अत्रिक्त किसी अन्य जाती को तब करने का दिकार नहीं है जबकि आपके राज्य में एक शुद्र तपस्या कर रहा है यही कारण है कि आपके राज्य में वर्षय नहीं हो रही है जब तक वह काल को प्राप्त नहीं होगा तब तक यह दुर्भिक्ष सांत नहीं होगा दुर्भिक्ष की सांती उसे मारने से ही संभव है इंतु राजा कहरिदै एक नर अपराद शुद्र तपस्री का शमन करने को तयार नहीं हुआ, उन्होंने कहा, हे देव, मैं इस निरपराद को मार दूँ, यह बात मेरा मन स्विकार नहीं कर रहा है, क्रिप्या करके आप कोई और उपाय बताएं, महिरशी अंगिरा ने बताया, आसार महा के शुकल पक्ष की इकादश व्रत करें, इस व्रत के प्रभाव से अवश्य ही वर्षा होगी, राजा अपने राज्य की रासधानी लोटाएं और चारो वर्णों सहित पदमैकादशी का विधेपूर्वक व्रत किया, व्रत के प्रभाव से उनके राज्य में मुसलाधार वर्षा होई, और पूरे इंधान्य से परिपूर्ण हो गया।